सब्सक्राइब करें बेसिक नोलेज को डिसकस करेंगे ग्रोफ एण डिवलोपमेंट जो सीटेट्ट और दूसरे टेट्स के लिए काफ़ इंपोर्टन है चले स्टार्ट करते हैं ग्रोफ एण डिवलोपमेंट में फärस्ट हमें यह समझना है कि ग्रोफ क्या होता है growth की बात करें, तो growth is defined as a gradual development, मतलब growth जो होता है, यह development का ही एक part होता है, जो gradually maturity लाता है, और quantitative change लाता है, size में, weight में, height में, ठीक है, तो growth क्या होता है, हमारी height बढ़ती रहती है, height का बढ़ना हो या कमना हो, और से हम बोल सकते हैं, हमारी size, maturity, weight, यह सारा बढ़ना कमना, उसको हम हमारा growth है, वो indicate करता है, जैसे हम यहां देख सकते हैं, कि यह जो पौधा यहां लगा हुआ है, gradually growth हो रही है, छोटे से बड़े court जा रहा है, इसके height में changes आ रहा है, इसके weight में changes आ रहा है, यहां पर देख सकते हैं, बच्चे की height को indicate कर रहा है, इसका मतलब है, इसकी growth कितनी होई है, यह यहां बताई जा रही है, तो growth हम समझेंगे कि यह quantitative change होता है, हमारे size में, age में, weight में and height में, फिर समझ लेते हैं, development क्या होता है, कि development is a process that creates growth, मतलब जो growth का, मतलब development के अंदर growth आता है, अगर हम रखेंगे यहां पर यह development है, तो उसके अंदर यह growth आ जाएगा, that means growth जो होता है, वो development का ही एक part होता है, अगर बात की development की, तो अगर हम एक example ले सकते हैं, जैसे कि हमारे हाथ का बढ़ना वो अगर हमारा growth है, तो उसकी जो ability है, काम करने की शमता है, उसे हम विकास बोल सकते हैं, development बोल सकते हैं, तो development कहा होता है, development is a process that creates growth, development वो process होता है, जो की growth को create करें और change in addition of physical, economic, environmental, social और demographic components मतलब इसमें development कहने से सिर्फ हमारा physical growth हो गया दिन वो नहीं है बलके कोई एक बच्चा हो या फिर कोई living thing हो उसका living beings हो उसके लिए उसका all-round development उसको हम कहते हैं development जैसे कि उसका size में change होना हो या फिर उसका socialization हो या फिर वो बच्चा कितना mature है उसका कितना moral development हुआ है वो बच्चा कितना emotionally developed है तो वो सारे all-round जो है उसके सारे all category को अगर हम देखें तो उसको हम development बोलते हैं अगर बात growth की की जाए तो growth जो होता है जिर्फ physical aspect को ले है क्या होता है मतलब change in size वो ग्रोथ में तो अगर development करें तो इसमें भी change in size होगा क्यूंके यह बोथ qualitative & quantitative होता है qualitative तो होता यह उसके साथ loss quantitative भी होता है मतलब growth development जो है हो qualitative है और quantitative हि है बास growth की को जाए तो growth 신 Kanan quantitative है जिसको सिर्फ major किया जाता है लेकिन development जो होता है, वो measurement का हमारा result के साथ-साथ उसके हर aspect को देखता है, जैसे social हो, moral हो, emotional हो, as usual, physical भी, आप देखें, यहाँ पर butterfly के development को बताया गया है कि किस तरह develop, एक caterpillar butterfly में develop हो रहा है, तो butterfly होने के लिए इसको एक gradual एक sequence में जाना पड़ेगा, और हर sequence में यह अपना-पना काम perform करके, इसका development पूरा इस तरह होता है, यह पूरा butterfly को तक पहुंचता है, then देखेंगे next, what is difference between growth and development, growth तो यह quantitative होता है, यह measurement को बताता है, height और weight को measure करना, और development जो होता है, बोथ qualitative and quantitative होता है, इसमें all aspect होते हैं, जैसे behavior हो, efficiency हो, capability हो, यह सारा development में होता है, then second thing है कि growth जो होता है, वो limited होता है, यानि definite age तक होता है, लेकिन जो development है, वो lifelong process है, मतलब यह पूरा घर्वस से लेकर के कबर तक जाता है, हम बोल सकते हैं, मतलब से तुम तक जाता है, मतलब lifelong चलता रहा है, ग्रोथ की तो ग्रोथ जो होता है, फूड से होता है, क्योंकि हमारे जो खाना जो हम खाएंगे, उससे हमारी growth होती है, और बात रहे development की तो उसके लिए education की जरूरत होती है, फिजिकल अक्टिविटी और हमारी social interaction यह सारे development के लिए ज़़री होते हैं, और बात रहे growth की, तो growth हमारे जो और aspects से related है, और बात रहे development की, तो development हमारा से physical नहीं होता, बलकि mental भी होता है, social भी होता है, emotional होता है, अपने fear, anxiety, love, affection कैसे अपने दूसरों के सामने यह पेस करता है, तो यह सारा development के अंदर में आता है, यह next day कुछ question है, discuss करेंगे, growth and development की, तो first यह है, child development is a process of, child development जो होता है, वो क्या process है, slow and speedy movement है, यह movement की बात कर रहा है, सिर्फ movement नहीं होता है, child development, और बात करें, continuous, gradual, ongoing process, तो यह कुछ हद तक सही है, क्योंकि, development जो होता है, वो continuous होता है, gradual होता है, और ongoing process है, इसको हम रखेंगे, next देखते है, development है, ongoing development, यह बोला है, same pace की, यह various होता है, development, then बात की जाए, development है, cognitive ability, यहाँ पर सिर्फ एक ही ability को बताया है, वो है mental और cognitive, लेकिन, development सिर्फ यह cognitive ability को लेकर नहीं होता है, बलके all round होता है, हमारा जो B है, वो सही हो जाएगा, then देखेंगे next को, next हमारा है, what is the meaning of child development, child development का meaning क्या है, child development is length, breath and fitness of child, no, यहाँ पर fatness, length, breath नहीं है, क्योंकि यह हमारा growth है, तो यह नहीं होगा, development is a mental and intellectual ability, यहाँ पर बात की जाए, development की तो यहाँ पर सिर्फ दो ही ability दिया है, mental and intellectual, जबकि हम around, overall होता है, यह नहीं होगा, in third is overall development of a child, यह सही है, क्योंकि हमारा development, जो होता है, overall development of child होता है, तो यह बाला नहीं होगा, then next देखते है, next है, what is the meaning of growth, growth का अर्थ क्या है, तो अगर देखें, growth की, तो बात करें, growth, growth होता है, related to result, result से related है, इसका मतलब है, कि यह बोलता है, all types of all types of aspect result को बोलेगा, तो यह growth नहीं होगा, हम जानते है, growth जो होता है, वो उसको measure कर सकते हैं, हम side save, और उसका height weight होता है, उसका measure करना growth होता है, तो हमारा option जो B है, वो सही हो जाएगा, ठीक है, तो यह कुछ थे questions, growth and development से related, और development जो होता है, उसके बहुत सारे stages होते हैं, और ब वीडियो अच्छा लगता है, helpful लगता है, और इसके questions अच्छे लगते हैं, तो आप इसको like करें, subscribe करें, और अपने दोस्तों तक ज्यादा से ज्यादा share करें, thank you